नमस्ते स्टूडेंट, आज हम लोग Arithmetic Progression के बारे में जानेंगे। Arithmetic Progression होता क्या है? Arithmetic Progression एक सीक्वेंस है। सर किस तरह का सीक्वेंस वो भी जानेंगे। तो पहले जान लेते हैं सीक्वेंस क्या है। सीक्वेंस लिस्ट ऑफ नंबर है जो सर्टेन पैटर्न को फॉलो करता है या सर्टेन रूल को फॉलो करता है। एक या एक से ज़्यादा रूल हो सकते हैं। तो मान लेते हैं, मानना क्या है, ये जो है नेचुरल नंबर एक सर्टेन रूल को मेंटेन कर रहा है, तो ये एक सीक्वेंस है। अब इस सीक्वेंस के टर्म को अगर आप जोड़ते हैं तो उसको सीरीज कहा जाता है। तो दोनों हमारे सिलेबस में है, सीक्वेंस और सीरीज। उसमें से किस तरह का सीक्वेंस और किस तरह का सीरीज हमारे सिलेबस में है, वो है Arithmetic Progression. इसको ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन, हार्मोनिक प्रोग्रेशन कहते हैं। आप हायर क्लासेस में जानेंगे। हमारे सिलेबस में Arithmetic Progression है, उनके सीरीज भी है। ठीक है, तो Arithmetic Progression होता क्या है? अर्थमेटिक जैसे ये अगर आप गौर से देखते हैं, 1 2 3 4 ले लेते हैं, तो आप इसको ए वन कहेंगे, ये आपका ए टू है, ये आपका ए थ्री है, ये आपका ए फोर है, ये चलते जाएगा। तो खास क्या है, ए पी होने के लिए A two minus A one का जो वैल्यू होगा वो बराबर होगा A two minus A three का, बराबर होगा A four minus A three का। इसका मतलब A N minus A N minus one must be equals to a constant term, और उस कांस्टेंट टर्म को हम लोग क्या कहते हैं, कॉमन डिफरेंस होना चाहिए। ठीक है, अगर ऐसा रिजल्ट मिल जाए तो उसको एपी कहते हैं। एक बहुत सुंदर से लिख सकते हैं आप, A, A plus D, A plus two D, A plus three D, इस तरह चलते जाएगा। मतलब पहला वाला टर्म जो है, फर्स्ट टर्म ए वन ए ही रखे, ये आपका ए टू है, देखिए यहाँ टू है तो यहाँ पे वन है डी के बगल में, ये ए थ्री है, यहाँ थ्री है तो यहाँ टू है, ए फोर, ए फोर है। इसका मतलब अगर आप यहाँ ए एन लेंगे एंथ टर्म, तो ये कैसा दिखेगा, A plus N minus one, एक कम दिखेगा। तो ये जो है ये एंथ टर्म है। अब एंथ टर्म हम लोग फ्रॉम बिगिनिंग, ये जो आपको दिख रहा है फ्रॉम बिगिनिंग है, फ्रॉम लास्ट भी होते हैं, तो दो तरह के एंथ टर्म आपको निकलेंगे। तो पहला वाला जो हो गया फ्रॉम बिगिनिंग, वो हो गया A plus N minus one into D दिखेंगे, और दूसरा जो है L minus N minus one into D दिखते हैं फ्रॉम लास्ट। कभी-कभी निकालना पड़ता है कि 20 टर्म फ्रॉम द लास्ट, तो उस केस में आपको ये फॉर्मूला यूज़ करना है, तो थोड़ा ख्याल रखना होगा। लास्ट पूछ रहा है या बिगिनिंग, बिगिनिंग के लिए कुछ वर्ड यूज़ करते नहीं है, लास्ट के लिए वो बोल देते हैं फ्रॉम द लास्ट। ठीक है, ये दो एंथ टर्म का फॉर्मूला है। और दूसरा सीरीज पे आत, आते हैं तो आपको सीरीज में सम ऑफ द नंबर्स या टर्म ऑफ द सीक्वेंस कह सकते हैं, उस केस में आपको हम लोग एस एन फॉर्मूला यूज़ करते हैं, N by two, two A plus N minus one into D, या तो और एक फॉर्मूला है N by two A plus L. Sir ये कब यूज़ करना है? जब आपका फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस दिया रहे। और ये कब यूज़ करना है? जब फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म दिया रहे। सर अगर फर्स्ट टर्म कॉमन डिफरेंस दिया है और हम ये यूज़ करें, बिल्कुल कर सकते हैं, पर आपका टाइम थोड़ा वेस्ट हो जाएगा, सो थोड़ा ख्याल रखिएगा। और इसमें एक बहुत सुंदर सा रिलेशन है, वो है A N equals to S N minus S N minus one, ठीक है। ये हो गया आपका एंथ टर्म और ये हो गया सम ऑफ एंथ टर्म और sum of N minus nth term, N minus one nth term. तो बहुत ही पावरफुल रिजल्ट, बहुत क्वेश्चन पूछा करते हैं, ठीक है। थोड़ा एक ये भी जान लेंगे, अगर हमारा ए बी और सी आर इन ए पी होता है तो बी इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, A plus C by two हो जाएगा। यहाँ पे बी को हम लोग अर्थमेटिक मीन भी कहते हैं। कभी-कभी आपसे पूछ लेता है find the arithmetic mean of this three numbers which are in A P, ठीक है। और एक बढ़िया सा रिजल्ट है, अगर ये ए पी में होता है, are in, are in A P, then, then क्या रिजल्ट होगा, B minus A equals to क्या हो जाएगा, सी माइनस बी, और यहाँ से हम माइनस बी को इधर लेके आते हैं तो प्लस बी हो जाएँगे, और माइनस ए इधर चले जाएँगे तो प्लस हो जाएगा। इसका मतलब आपको जो रिलेशन मिलेगा two B equals to A plus C, ये यहाँ से आपको मिलता है B equals to A plus C by two, यहीं से आया है, ठीक है। ये एक रिलेशन है। और कभी-कभी आपसे पूछा करता है कि, अ, तीन टर्म दिया हुआ है एपी का जिसका सम कुछ है और आपको निकालने हैं वैल्यूज, तो प्रोडक्ट भी दे सकते हैं। तो उस केस में आप, अ, तीन टर्म जब दिया रहेगा तो आप क्या लेंगे, ए बी सी लेंगे? नहीं, उस केस में क्या सर हम ऐसे लेंगे A, A plus D, A plus two D? नहीं, उस केस में हम लोग थोड़ा स्पेशल टाइप के रिलेशन लेंगे, लेंगे ए माइनस डी, ए और ए प्लस डी लेंगे, ठीक है। बहुत ही पावरफुल है। और इसका मतलब क्या हुआ सर, ये ए पी में है सर, कैसे मालूम चलेगा? ये फर्स्ट टर्म है, ये आपका सेकंड टर्म है, ये आपका थर्ड टर्म है। अगर आप कुछ चेक करके देखते हैं, A two minus A one आपको डी मिलेगा और A three minus A two इसमें भी आपको डी मिलेगा। अगर ऐसा मिल जाए सीक्वेंस जिसका कॉमन डिफरेंस मिल जाए तो वो ए पी में होगा, ठीक है, याद रखिएगा। ये बहुत दिखते हैं। ठीक है, उम्मीद करते हैं हम कुछ हद तक आपको समझा पाए। और एक और एक और एक और एक बात है, इसमें आपको कभी-कभी सम वाले में दिखता है, जब आपको नेचुरल नंबर दिख जाए, मतलब वन टू थ्री और उनके सम दिख रहे हैं, तो उस केस में एस एन शॉर्ट में बदल जाता है, N into N plus one by two हो जाता है। ठीक है, यहीं से है। इसमें जब आप ए का वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे तो आपको मिल जाएगा। ठीक है, ये वाला रिजल्ट बस इतना ही है। Thank you.